तो कैसे हैं आप लोग? arvind kejriwal आए दिन एक्सपोज हो रहा है और अभी बहुत ही जल्द तिहाड़ भी चला जाएगा। सुकेश चंद्रशेखर महाठग तो इसका welcome भी कर रहा है वहां पे। अब arvind kejriwal एक नया फर्जीवाड़ा, मतलब फर्जीवाड़े तो ये करते ही हैं, आपको पता लगा होगा किस तरह से अभी रिसेंटली इसके ऊपर देशद्रोह का भी आरोप लग रहा है कि ईडी की जासूसी करवा रहा था। जो बड़े-बड़े अधिकारी हैं ईडी में, उनकी जासूसी कर रहा था ये व्यक्ति। ये कितना बड़ा देशद्रोह है, आप सोचिए। ये है वो arvind kejriwal कि ईडी के लोगों की ये फाइलें निकलवा रहा था, उनके ऊपर पूरी की पूरी जासूसी चल रही थी कि उनकी चीजें निकाली जाएंगी और उनको धमकाया जाएगा। ये arvind kejriwal पे एक बड़ा आरोप लगा है। अब बात करते हैं इनके फर्जीवाड़े की। बहुत बढ़िया, ये arvind kejriwal आज ईडी की कस्टडी में है, लेकिन नैरेटिव ये सेट किया जा रहा है कि ये जेल में है। कौन से जेल में है, कहाँ है, कैसे है, कोई मुझे आज बता दो, क्योंकि मैं भी जानना चाह-, चाहता हूं कि arvind kejriwal कौन से जेल में है। बट रियलिटी क्या है कि arvind kejriwal अभी किसी जेल में नहीं है, अभी ये ईडी की कस्टडी में है। जी हाँ, ईडी अभी इससे सवाल जवाब कर रही है और उन्हीं की कस्टडी में अभी से रखा गया है। तो इस तरह का फेक नैरेटिव क्यों चलाया जा रहा है? सिंपैथी लेने के लिए, जो जनता है उनको मूर्ख बनाने के लिए, क्योंकि जनता भी इसके फेवर में आई नहीं है। ये जिस तरह का प्रोटेस्ट कर रहे हैं, इन्हीं के लोग हैं, इन्हीं की पार्टी के लोग उछल कूद कर रहे हैं और मुश्किल से समर्थन में कुछ दिखते हैं 5-10 लोग। तो अब ये प्रयास कर रहे हैं कि कैसे सिंपैथी गेम खेला जाए, जिसमें माहिर है arvind kejriwal, पास्ट में भी खेल चुका है। अब इन्होंने एक चिट्ठी लिखी है, कहां से? ईडी की कस्टडी से। पहले मैं आपको चिट्ठी पढ़ के सुना देता हूं, फिर उसके बाद इनके झूठ फरेब के मायने आपको मतलब बहुत अच्छे से समझाऊंगा। तो चिट्ठी में लिखते हैं, मुझे पता चला है कि दिल्ली के कुछ इलाकों में पानी और सीवर की काफी समस्याएं हो रही है। अच्छा जी, आपको ईडी की कस्टडी में ये पता लग रहा है, कौन बताने आया आपको ये सब चीजें, कौन बताने आया? क्योंकि ईडी ने अगर आपको ये सारी चीजें बताई है, ईडी आपको बाहर की जानकारी दे रहा है, तो ईडी तो आपके फेवर में है, ईडी तो बहुत अच्छी है। लेकिन यही आतिशी ये कहती है कि ईडी तो इनको टॉर्चर कर रही है, इनके ऊपर हिंसा कर रही है ईडी का अधिकारी, तो बात आपस में मेल नहीं खाती है। आगे लिखते हैं, इसे लेकर मैं चिंतित हूं, चूंकि मैं जेल में हूं। कौन से जेल में, मैं फिर कह रहा हूं भाई साहब, आप हो कौन से जेल में, ये हमें बता दो, जानना चाहते हैं। चूंकि मैं जेल, ये पूरा नैरेटिव सेट किया जा रहा है, ये सिंपैथी गेम खेला जा रहा है, ये बता के कि मैं जेल में हूं, इस वजह से लोगों को जरा भी तकलीफ नहीं होनी चाहिए। चूंकि मैं जेल में हूं, इस वजह से लोगों को जरा भी तकलीफ नहीं होनी चाहिए। गर्मियां भी आ रही हैं जहां पानी की कमी है, वहां उचित संख्या में टैंकरों का इंतजाम कीजिए। मुख्य सचिव समेत अन्य अधिकारियों को उचित आदेश दीजिए ताकि जनता को किसी तरह की परेशानी ना हो। जनता की समस्याओं का तुरंत और समुचित समाधान होना चाहिए। जरूरत पड़ने पर उपराज्यपाल महोदय का भी सहयोग ले, वे भी आपकी जरूर मदद करेंगे। तो ये चिट्ठी इन्होंने लिखी है। इन्होंने बहुत क्लियरली कहा कि पानी की समस्या का इन्हें पता लगा है। मुख्य सचिव, आप सीधे चिट्ठी मुख्य सचिव को ही लिख देते, आप आतिशी को चिट्ठी लिख रहे हैं। आतिशी जल मंत्री है, जल मंत्री को चिट्ठी लिखी है इन्होंने जेल में रह के। और अब सुनिए ये चिट्ठी कितनी बड़ी फर्जी है। वहां पे चले उससे पहले मैं आपको अब आतिशी का भी एक प्रतिक्रिया दिखाना चाहता हूं, इसके ऊपर बात करेंगे अच्छे से, ऐसा मत सोचिए छोड़ दिया है, बट उससे पहले आतिशी की प्रतिक्रिया भी एक बार आप देखिए कि ये मैडम क्या बोल रही है, और आपको भी लगेगा कि वही अलग ही लेवल पे। मैं पढ़ के सुनाता हूं, इनका ट्वीट है। दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal जी ने ईडी कस्टडी में होते हुए बतौर जल मंत्री मेरे लिए निर्देश भेजे हैं कि दिल्ली वालों को हो रही पानी और सीवर की समस्याओं का तुरंत समाधान हो और गर्मियों में पर्याप्त पानी के टैंकरों का इंतजाम किया जाए। जब मैंने यह निर्देश पढ़े, ये सबसे बहुत ही ऐसे मतलब गंभीर है, आप भी एकदम इमोशनल हो जाओगे। जब मैंने यह निर्देश पढ़े तो मेरी आंखों में आंसू आ गए। मैंने सोचा कि यह इंसान किस मिट्टी का बना है जो इतने विपरीत परिस्थिति में भी अपने बारे में नहीं सोच रहे, बल्कि दिल्ली वालों के बारे में सोच रहे हैं। arvind kejriwal अपने आप को सिर्फ दिल्ली वालों का मुख्यमंत्री नहीं मानते, वो हर दिल्ली वाले को अपने परिवार का सदस्य मानते हैं। तो एक बेटा, एक बड़ा भाई होने के नाते उन्हें हिरासत में भी 24 घंटे अपने दिल्ली के 2 करोड़ लोगों के परिवार की चिंता सता रही है। वो दिल्ली वालों के बारे में ही सोच रहे हैं। तो जी arvind kejriwal जी इतने दयालु हैं, इतने वो हैं कि आज वो ईडी की कस्टडी में है, वहां पर भी उन्हें चिंता सता रही है। बाहर 2 करोड़ जो दिल्ली के लोग हैं उनकी, आप सोचिए। आतिशी को तो रोना लगा। आप मुझे एक चीज ये बताइए कि आपका केजरीवाल जेल में है, आप मुझे ये चीज बताइए कि आपका arvind kejriwal आज ईडी कस्टडी में है, वो वहां पे बैठ के चिट्ठी लिख रहा है आपको, यानी कि आप कितने धूर्त मंत्री हो। आप सुनिए, आप कितने धूर्त मंत्री हो कि आप जल मंत्री रहते हुए कर क्या रहे हो कि आपका CM कस्टडी में बैठ के चिट्ठी लिख रहे हैं, हम्म, कि आप वहां पे रह के कर क्या रहे हो? आपकी तो ये ड्यूटी है, यानी कि आप कामचोर हो। हैं जी, पहली चीज तो ये क्लियर हो जाती है कि आप इतने बड़े कामचोर हो, निठल्ले हो, सिर्फ ड्रामेबाजी कर रहे हो। अब ये तो इनका समझ में आ गया पॉइंट इनके ड्रामे। अब फिर वापस से उस चिट्ठी पे बात कर लेता हूं। तो जी चिट्ठी कितनी बार फर्जी है।
चिट्ठी इन्होंने लिखी है टाइप करके, आपको स्क्रीन पे दिख रही होगी टाइप, पूरी चिट्ठी इनके पास पहुंची है जिसमें केजरीवाल का कहीं कोई साइन नहीं है, ठीक है, CM का साइन नहीं है, ये कहीं पे कोई अटेस्टेड नहीं है, कुछ नहीं है कि भैया मोहर हो कुछ हो CM ऑफिस से, कुछ नहीं। और इतना ही नहीं, ये कि भाई केजरीवाल ने पेन से लिख के पेपर पे और साइन करके दियो तब भी समझ में आता है, लेकिन ये चिट्ठी तो टाइप्ड चिट्ठी है। अब आप मुझे एक चीज बताइए, क्या ईडी ने इनको वहां पे अपनी कस्टडी में कंप्यूटर भी मुहैया करा दिया, लैपटॉप मुहैया करा दिया कि बेटा टाइप कर लो भेज दो? भाई तुम्हारी सरकार की जो तुमने ये इतनी बड़ी जिम्मेदारी ली है कि जेल से चलाऊंगा, मजाक है क्या दोस्तों? आप सोचिए कि आपको कैसे मूर्ख बनाया जा रहा है। ये अरविंद के arvind kejriwal ईमानदार तो है नहीं, ये तो आप दिमाग से निकाल दो। ये व्यक्ति के इतिहास में दर्ज है कि इसने कैसे कैसे झूठ बोले हैं। ये अपने बच्चों की झूठी कस्में खा गया। ये ये बोला कि मैं कभी राजनीति में नहीं आऊंगा, राजनीति में आ गया। ये ये बोला मैं लोगों को ये ये फैसिलिटीज दूंगा, वो फैसिलिटी नहीं दी, चौदह लाख सीसीटीवी लगाऊंगा, नहीं लगाए। पूछने पे बोला मैंने कभी वादा ही नहीं किया। ये वो व्यक्ति है जो राम मंदिर के विपक्ष में था, फिर बाद में अब इसको भगवान याद आने लग गए। तो आप समझिए, ये है वो arvind kejriwal जो सत्ता के लिए, अपनी भूख के लिए आपका कुछ भी बुरा कर सकता है। ये व्यक्ति ईमानदार तो है ही नहीं। जो व्यक्ति इस तरीके से शराब का धंधा बढ़ा रहा है, जिस मतलब आप सोचिए कि शिक्षा मंत्री क्या परोस रहा है, किस चीज को प्रमोट कर रहा है, किसकी वसूली कर रहा है, है मनीष सिसोदिया। तो यानी कि इनकी सरकार तो काम ही गलत कर रही है, आने वाली युवा पीढ़ी को बिगाड़ने का काम कर रही है। तो ऐसा फर्जीवाड़ा इन्होंने किया। बीजेपी के मंत्री क्या कहते हैं, आप एक बार उनको सुन लीजिए कि वो किस तरीके से बताते हैं कि इसका ये पूरा लेटर फर्जी है। और ये बहुत बड़ा मतलब गंभीर है मामला कि आप कैसे इस तरीके से एक फर्जीवाड़ा कर सकते हो CM के लेवल पे। मतलब बाहर बैठे आतिशी कर रही है, उनकी पत्नी कर रही है, कौन कर रहा है फर्जीवाड़ा, सुनीता कर रही है, जो भी कर रहा है, ये बहुत जांच का विषय है। सुनिए एक बार उनको।
आज आतिशी जी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके ये ऑफिस ऑर्डर इशू किया और ये कहा कि arvind kejriwal जी ने दिल्ली के लोगों की चिंता करते हुए कहा है कि उनको पता चला पानी और सीवेज की दिल्ली में प्रॉब्लम आ रही है, तो मुझे हदायत दी है ऑर्डर करके कि तुरंत इस पे काम करो और दिल्ली से अब सरकार ईडी की कस्टडी से चलेगी। मैं बताना चाहता हूं ये एक फोर्ज लेटर है, ये बहुत बड़ा फ्रॉड किया है, ये क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी है। चीफ मिनिस्टर के ऑफिस को हाईजैक किया गया है अनकॉन्स्टिट्यूशनल तरीके से उसको ऑपरेट किया जा रहा है, उन लोगों द्वारा हदायत दी जा रही है जिनके पास अधिकार नहीं है, क्योंकि arvind kejriwal जी ईडी की कस्टडी में है। ऐसे में अगर उनको कोई भी ऑर्डर पास करना है चीफ मिनिस्टर को, या वो फोन पर पास कर सकते हैं, वो मेल से पास कर सकते हैं, व्हाट्सएप से कर सकते हैं, लेकिन वो ऑर्डर अपने प्रिंसिपल सेक्रेटरी को या सेक्रेटरी को देंगे, वह भी वो जो उन्होंने खुद अपने साथ लगाया हो और जिसकी परमिशन एलजी ने दी हो। ऐसे में किसी और को अधिकार नहीं है बिना चिट्ठी नंबर के, बिना किसी ऑफिस ऑर्डर नंबर के, और खास तौर पर बिना किसी किसके बिहाफ पे किसने ऑर्डर करके निकाला, किसी अधिकारी के इस पे साइन नहीं है। बहुत स्पष्ट है, या तो इसको आतिशी जी ने ऑपरेट कराया है CM ऑफिस को, या मिसेस arvind kejriwal जी ने ये हदायत दी है। चीफ मिनिस्टर ऑफिस को अनकॉन्स्टिट्यूशनल, अनलॉफुल तरीके से ऑपरेट करना ये बहुत बड़ा क्रिमिनल ऑफेंस है।
तो ये तो क्लियर हो गया। जैसा मैंने आपको पहले भी कहा था, arvind kejriwal वो व्यक्ति है जो अराजकता फैलाने में बिलीव करते। इनकी पार्टी वो है जो ड्रामा कर लेगी दुनिया भर का। इनकी पार्टी का इतिहास ही रहा है मेलो ड्रामा करके सत्ता में आने का, लोगों को मूर्ख बना के, और यह वापस से वही प्रयास कर रहे हैं। arvind kejriwal लोगों को इस तरीके से मूर्ख बनाना चाह रहा है कि अभी ये ईडी की कस्टडी में है, लेकिन ये पोर्ट्रे करना चाह रहा है कि ये जेल में है और वहां पे जो इसको इतना टॉर्चर दिया जा रहा है उसके बाद भी ये वहां बैठ के बाहर के लोगों की चिंता कर रहा है, आप लोगों की चिंता कर रहा है, और आप लोग इसके लिए नहीं आ रहे। अब आप सोचिए, इसको जल की पूरी चिंता हुई। क्या दिल्ली में ये एकाएक 24 घंटे के अंदर जल की समस्या सामने आई है? नहीं, ये इतिहास ही रहा है। ये आम आदमी पार्टी के रहते हुए जब आप बाहर थे CM के पद पे, तब आपने क्यों नहीं इस पे संज्ञान लिए? तब क्यों नहीं ऐसा हुआ? तब भी टैंकर ऐसे ही डल रहे थे। पानी की समस्या तो आपने सुलझाई नहीं। दो दो तीन तीन पांच पांच हजार लोग रुपए देते हैं, पांच पांच हजार एक टैंकर के, और शायद और भी रेट बढ़ गई होगी अब तो। ये दिल्ली की स्थिति है। तो आप कैसे प्रोपेगेंडा रचते हैं कि आपको जेल में जाते ही दिल्ली की जनता की चिंता होने लगी, चिंता सताने लगी, और आपकी आतिशी बाहर बैठ के रोने लगी, आंखों में आंसू आने लग गए। आप ये फर्जीवाड़ा जो चल रहे हो ना, ये ज़्यादा लंबा नहीं चलेगा। आपके लिए जो बाहर बैठ के बैटिंग कर रहे हैं ना, वो ज़्यादा लंबा बैटिंग नहीं कर पाएंगे, क्योंकि आप तो जेल में जा रहे हो या आपकी पार्टी भी जान चुकी है। आतिशी की तो चाहिए, aatishi marlena तो चाहती है कि arvind kejriwal को जेल में ही रहना पड़े तो मैं CM बन जाऊं, वही बनेंगी। देखो arvind kejriwal ने यह भी प्रयास किया, अभी तो कह रहे हैं मैं ही CM रहूंगा, बट उनकी बीबी को सामने रख के जो आपने देखा कि एक बाइट दी प्रेस कॉन्फ्रेंस के नाम पे कि एक वीडियो चला दिया, और जिसमें भी इन्होंने फर्जीवाड़ा किया, वही कि arvind kejriwal ने चिट्ठी लिखी है सारी फ-, फलाना ढिकाना बाहर ही सब स्टेज करके मूर्ख बनाने का जो काम कर रहे हैं, स्ट्रेटेजी रन कर रहे हैं। तो अपनी बीबी को भी इन्होंने सामने रखा, क्योंकि ये तो देखिए आप मान के चलिए arvind kejriwal नहीं रहेंगे CM, ये जेल जाएगा, ये कंफर्म है, तो फिर ये CM के कुर्सी पे नहीं रह सकता, इसको छोड़नी ही पड़ेगी, नहीं तो प्रेसिडेंट रूल लगेगा, कैसे भी ये CM पद से हटेगा। अब ऐसे में ये अपनी बीबी को रखते हैं या आतिशी को रखते हैं, देखना है। देखिए ये तो बहुत क्लियरली दिख रहा है कि आतिशी CM बनने के लिए बहुत ज़्यादा उछल रही हैं। ये जो पूरा ड्रामा, मेलो ड्रामा जो किया जा रहा है, जो arvind kejriwal के लिए ऐसे सड़कों पे नौटंकियां किया जा, की जा रही है, ये क्लियर इंडिकेट कर रहा है कि इन्हें CM बनना है by hook and by crook. ठीक है, फिर चाहे से सुनीता हो या कोई एक्स वाई जेड हो, ये तो CM बन के रहेंगी। ये पूरा मेलो ड्रामा करने में माहिर है। अब आप देख लीजिए, आप इस पार्टी को, इस arvind kejriwal को जो इतना बड़ा आरोपी है, जो ऐसा फर्जीवाड़ा कर रहा है, और अब भी मतलब सबसे बड़ा दिक्कत पता है कि ये देश हित के व्यक्ति नहीं है। आप कर लो, आप भ्रष्टाचार कर लो, आ, ये समझ में आता है कि राजनीति में गया हुआ व्यक्ति यही करेगा, मैं वो भी बोल देता हूं, बट आप तो अलग ही लेवल पे हो, आप देशद्रोह को प्रमोट करते हो, आप खालिस्तानी लोगों को समर्थन देते हो। आपका राघव चड्ढा खालिस्तानी समर्थक प्रीत के साथ मिलके क्या कर रहा है, जो खालिस्तानियों का समर्थन कर रहे हैं। arvind kejriwal खालिस्तानी पूरे उन लोगों को समर्थन करते नजर आता है, उनके फेवर में बोलता नजर आता है इनडायरेक्टली। तो हम क्या मूर्ख हैं? देश की जनता मूर्ख है? दिल्ली की जनता मूर्ख है? नहीं, arvind kejriwal देशभक्त नहीं है जो देश का बच्चा, देश का सपूत, और ये जो पूरा ये नैरेटिव सेट किया जाता है भगत सिंह के चेले, सिर्फ मूर्ख बनाने का पूरा का पूरा उनका प्रयास है। मैं आपको एक और बात बता दूं कि arvind kejriwal वो व्यक्ति है जो नैरेटिव सेट करने में किस लेवल पे ले जाएगा आप समझ नहीं पाओगे। आप इस चीज को जान लो कि arvind kejriwal पहले भी भारत के नक्शे में कश्मीर को भारत से अलग कर चुका है, पहले भी, और इवन भारत के हिस्से को चाइना में भी दिखा चुका है। तो ये वो व्यक्ति है कि भारत के हिस्से को कश्मीर में, चीन में दिखा चुका है। और इतना ही नहीं, ये अपनी आम आदमी पंजाब के फेसबुक पेज पे शेयर कर चुका है, जिसमें भी इन्होंने यही किया था कि कश्मीर को भारत से हटा ही दिया था। तो इस तरह के नक्शे ये प्रमोट करते हैं, ये खालिस्तानी मानसिकता के साथ जीते हैं, ये इनकी पार्टी खालिस्तानी मानसिकता के साथ ही चल रही है। ये कोई देशभक्त नहीं है जो भारत से कश्मीर को तो उठाई फेंकने वाली मानसिकता प्रदर्शित करते हैं और फिर बवाल होगा तो माफी मांग लेंगे, सही कर लेंगे, लेकिन असली जो अंदर की मानसिकता है वो तो यही है। ये अब आप समझ लीजिए। आप ऐसे लोगों को अगर समर्थन देंगे, ऐसे लोगों को अगर अपना राजनेता चुनेंगे तो बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं। बहुत से लोग ये बात भी करते हैं कि आईआईटीएन है, इतना पढ़ा लिखा व्यक्ति है, आप मुझे एक चीज बता दीजिए, आईआईटी में जाके बाहर निकलने से आपके चरित्र का सर्टिफिकेट मिल जाता है आपको कि आप करप्शन नहीं करोगे, इसका सर्टिफिकेट मिल जाता है आपको? अजी ओसामा बिन लादेन ये भी बहुत पढ़ा लिखा है। ये जितने टेररिस्ट होते हैं ना जो बॉम्ब बनाते हैं, अच्छे से इंजीनियरिंग करे हुए बहुत बढ़िया बढ़िया उस पे होते हैं जो इतने जाके गलत काम करते हैं। तो आप ये तो दिमाग से निकाल दो कि भाई साहब पढ़ा लिखा व्यक्ति है, फर्स्ट अटेम्प्ट में ये कर दिया, फर्स्ट अटेम्प्ट में वो कर दिया, ये गलतफहमी हटा दो। सबसे बड़ा जो इसका उपलब्धि है वो तो है ही है कि फर्स्ट अटेम्प्ट में तिहाड़ जाएगा, ठीक है, है ना। अब ये इसके करियर पे कितना बड़ा दाग होगा। तिहाड़ी चीफ मिनिस्टर, हम्म, तिहाड़ी चीफ मिनिस्टर कहलाने वाला ही है। अब आपको मैं एक चीज और थोड़ा अच्छे से समझा देता हूं कि अगर आप अभी भी इस arvind kejriwal का समर्थन कर रहे हैं, करना चाह रहे हैं, तो बंद कर दो। बिल्कुल क्लियर बोल रहा हूं, बंद कर दो। आपका कोई अच्छा नहीं होगा, भला नहीं होगा, आप गलत ही करोगे, ठीक है। थोड़ा सा खुले दिमाग से चीज़ों को समझो, देखो। आपको ये आईआईटी का ये पढ़ा लिखा होने का और ये सारी चीज़ें का थप्पा लगा के मूर्ख बनाने की कोशिश की जाती है, बट भाई आप में संवेदनशीलता नहीं है, आप में समझ नहीं है, समझ की कमी है। आप हर चीज में तो उत्तेजित, अराजकता, फालतू की बकवास ढिकाना करते हो, झूठ बोलते हो, सबसे बड़े तो झूठे हो। तो ये स्थिति है इस देश में arvind kejriwal की। हम्म, सबसे बड़ा विपक्ष बताया जा रहा है, ये कहा जा रहा है मोदी वर्सेस arvind kejriwal. नहीं, विपक्ष तो मैं बिल्कुल मानता हूं, आज ही इतना बड़ा विपक्ष हो चुका है कि भारतीयों का विपक्ष है, आपका एंटी सब, और पूरे विश्व का भी विपक्ष यही है, ठीक है। ये ऐसा व्यक्ति है आज के समय में। चलिए इस वीडियो को शेयर कर दो अगर आपको पसंद आए, लाइक जरूर से करना, कमेंट करना और सबसे इंपॉर्टेंट सब्सक्राइब कर लेना। चलिए, जय हिंद।